हलो गाईज, वल्कम टू स्टे स्मार्टो गाईज, आज ये वीडियो उन लोगों के लिए बहुत ज्यादा इंपोर्डेंट होने वाली है, जो लोग बहुत दिनों से सोच रहे थे के वो अपना एक ब्लॉग बनाए, ब्लॉगिंग स्टार्ट करें, ब्लॉगिंग फील्ड म नहीं किया, तो उनके लिए ये बेस्ट टाइम है गाईज, ब्लॉगिंग को स्टार्ट करने का, अपना एक न्यू ब्लॉग बनाने का, ब्लॉगिंग ट्राइ करने का, qiंकि आपको तो पता है, इंडिया के सिच्चुेशन इस समय कैसी है, इंडिया की क्या किसी भी कंड् लॉग्डॉन होके घरों में पड़ा हुआ है, सबके पास बहुत ज्यादा फ्री टाइम अब है, तो ऐसे में अगर आप सोच रहे थे, ब्लॉग्डॉन को स्टार्ट करना तो ये बेस्ट टाइम है, आप ब्लॉग्डॉन की स्टार्ट कर सकते हो, क्यूंकि अब देखे, आप अपना टाइम वेस्ट करने के बज़ाए, अगर हम अपने टाइम को यूटिलाइस करें, हम जो करना चाहते हैं वो, अगर हम स्टार्ट कर दें अभी से, तो आप ये जो लॉग्डॉन का टाइम है, तब तक आप ब्लॉग्डॉन के बारे में बहुत कुछ सीख सकते हो, तो लेना पड़ेगा, हमें होसिंग लेनी पड़ेगी, हमें डोमेन लेना पड़ेगा, थीम्स वगेरा, ये वो बहुत सारी चीज़ें आती है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता, अगर आप एक बिगिनर हो और ब्लॉगिंग को स्टार्ट करना चाहते हो, तो आप फ्री से रिलेटेड एक सीरीज लाने वाला हूँ, जिसका नाम है ब्लॉगिंग फर बिगिनर्स, इसमें मैं आपको बताने वाला हूँ, सिखाने वाला हूँ, कि आप कैसे अपना एक फ्री ओफ कॉस्ट ब्लॉग स्टार्ट कर सकते हो, आपको किसी भी चीज़ के लिए पैसों की रिक्वाइर्मेंट नहीं रहेगी, इस सीरीज में मैं बस यही बताना चाहता हूँ, यही सिखाना चाहता हूँ, कि आप फ्री ओफ कॉस्ट अपना एक ब्लॉग कैसे स्टार्ट कर सकते हो, ब्लॉग स्टार्ट करने के बाद उसे आप कैसे कस्टमाइज करना है, कैसे सेट करना है, आपको articles कैसे लिखने है, pages कैसे बनाना है, on-page SEO, off-page SEO और भी बहुत सारी चीज़ें कैसे आपको उसे adsense करिए, approval लेना है कैसे उसके लिए आपको back links बनाने होंगे, कैसे और भी बहुत सारी चीज़ें होती है, blog start करने से लेकर आप उस blog से कैसे revenue generate करोगे, कैसे आप उस blog से earning कर सकोगे, वो सब कुछ मैं इस series में बताने वाला हूँ, तो अगर आप सोच रहे थे blog start करना, या अगर आप चाह रहे हो blogging को start करना, तो make sure के आप हमारे channel पर बने रहें, क्योंके daily एक वीडियो आने वाली है, इस series के, जिसमें मैं आपको बड़े अच्छे से सब कुछ बताने वाला हूँ, तो guys make sure के आप हमारे channel को subscribe जरूर करें तो guys, इस series की हमारी ये पहली वीडियो है, जिसमें मैं आपको बताने वाला हूँ, कि आप कैसे अपना एक free का blog स्टार्ट कर सकते हो जिहां guys, how to start ये blog, तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे free of cost अपना एक blog स्टार्ट कर सकते हो, वीडियो में आगे बढ़ने से आउंगा, तो guys, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं ओके दोस्तों, तो सबसे पहले हमें blogging स्टार्ट करने के लिए एक blog बनानी की जरुवत परती है तो जब भी हम blog बनानी की बात करते हैं तो हमारे पास सबसे पहले 2 options आते हैं, एक है wordpress दूसरा है blogger.com अगर आपको एक free का blog बनाना है तो blogger.com is the best और अगर आप पैसे लगाना चाहते हो तो आप wordpress के साथ जा सकते हो hosting आपको लेनी हो कि आपको domain purchase करना होगा wordpress पर, रैसे wordpress पर भी आप free का blog बना सकते हो क्योंकि blogger.com एक google का product है guys और ये बहुती आसान है beginners के लिए इसको समझना, इसको use करना तो majority of bloggers जो होते हैं वो blogger से ही शुरू करते हैं अपना एक blog बनाते हैं, उसमें काम करते हैं जब उन्हें चीज़न समझ में आनी लगती है कि blogging असल कैसे करी जाती है क्या क्या कुछ करना होता है जब उन्हें समझ आ जाए तो वो अपने blog को shift करते हैं wordpress पर तो सीखने के लिए हमें blogger.com पर ही अपना पहला blog बनाना पड़ेगा तो ये तो होगी platform की बात guys अब बात आती है blog की topic की niche की तो blog बनाने के लिए आपको सबसे पहले topic का पता होना बहुत ज़रूरी है आप किस topic पर blog बनाओगे किस niche पर आप काम करोगे किस niche पर आप काम कर सकते हो ये आपको clear होना चाहिए guys जैसे मैं अगर example दो तो health blog, food blog, fitness blog, tech blog, recipe blogs इस तरह के बहुत सारे topics से niche होते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि आप किस niche पर blog बनाने वाले हो guys बहुत सारे लोग स्टार्टिंग में quarts वाले website बनाते हैं quarts वो अपने website पर दालते हैं जिसे शायरी, status, quarts इस तरह के भी blog बनाकर काफी लोग अच्छा खासा पैसा बना रहे हैं guys तो आपको ये clear होना चाहिए कि आप किस niche में काम करना चाहते हो आप किस niche पर blog बनाऊगे तो चाहिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और इस वीडियो में मैं आपको court वाले website बनाना सिखाऊंगा मतलब मैं court वाले website बनाऊँगा process सभी blogs का सेम होता है guys बस आपको content जब लिखो के आप तब आप अपना content लिखना process तो सभी का सेम होता है guys तो सबसे पहले आपको Google पर आजाना है अगर आपके पास PC या रैक्टॉप नहीं है तो आप अपने Chrome browser open कीजिए और Chrome browser open करकर आप Google पर आ जाएए आने के बाद three dots पर क्लिक कीजिए और वहां से नीचे request desktop site लिखा होगा आप उस पर क्लिक कर दीजिए आप mobile phone से भी यह सब कुछ कर सकते हो और Google पर आने के बारत आप यहां पर search में blogger search कर सकते हो यह आगर आप चाहो तो यहां पर url में blogger.com लिखकर आपको enter कर देना है blogger.com तो आप यहां पर देख सकते हो हम आ गया है blogger.com पर दोस्तों यह एक Google का ही product है आप Google का product use करके आप यहां से blogging free में start कर सकते हो मैंने जैसे बोला कि wordpress पर भी आप a free blog बना सकते हो लेकिन वहां पर कुछ limitations होती है hosting के regarding तो यहां पर आपको किसी भी तरह की limitations नहीं होगी आप चाहे कितना भी content upload कर लो चाहे videos upload करो hosting की limit यहां पर कुछ नहीं होती तो इसलिए blogger बहुत सारे लोग use करते हैं और यह easy बी होता है तो आपको just simply यहां पर create your blog पर click कर देना है और जैसे ही आप click कर ओगे तो यहां पर आपको अपने Gmail का use करके sign in कर ले रहा है तो चलिए मैं किसी भी एक Gmail सा यहां पर sign in कर लेता हूँ तो दोस्तों जैसे ही आप sign in कर लेते हो तो आपके सामें कुछ इस तरह का interference आ जाता है और यहां पर आप देख सकते हो title यह आपसे बोल रहा है कि आप अपने blog का नाम दीजिए यहां पर तो आप करें जो भी topic है उस सर्वाटेट कुछ अच्छा सा keyword जो लोग जादा सर्च करते हैं उस तरह का आपको यहां पर दे देना है guys मतलब जिस भी topic पे आपका blog है जिस भी keyword को आप use करना चाते हो उस हिसाब से आपको यहां पर title दे देना है example के लिए मैं यहां पर बताने के लिए कोई भी title यहां पर दे देता हूँ अपने blog का तो आप यहां पर देख सकते हो है मैंने देदिया best course in Hindi क्यूंकि मैं यहां पर course वाला blog बना रहा हूँ तो best course in Hindi यह मैंने title select क्या है क्यूंकि यह ज्यादा लोग search भी करते हैं तो जब search करेंगे तो मुझे आसानी होगी मेरे blog को उपर लाने में तो इस निसाब से कोई भी आप अजसासाखी बाद अपने blog का title पर लीजिए उसके बाद आप यहां पर देख सकते हो address आपको अपने blog का address देना होगा address आप आगे चलते change नहीं कर सकते अब ऐसा नहीं है कि आप change ही नहीं कर सकते अगर जब तक आप free में चलाना चाते हो blog तब तक आप change नहीं कर सकते in future अगर आप 200-300 रुपे का कोई भी domain purchase करके अगर आप change करना चाहो तो आप change easily कर सकते हो तो यहां पर आपको अपने address अपने blog का address देना है address ऐसा देना है आपको कि आपका जो title है ना जैसे मैंने दिया best course in Hindi उससे मिलता चुलता कुछ आप दे क्यूंकि आगे चलके अभी तो आप blog बना रहे हो जब आप इसको rank कराने में काफी difficulty हो जाएगी अगर आप title अलग रखोगे अपने blog का address अगर अलग रखोगे तो तो आपको यह देहान में रखना है कि आपका जो title है आप उससे मिलता चुनता आपके blog का address होना चाहिए तो चलिए मैं यहां पर से address भी दे देता हूँ तो आप यहां पर देख सकते हैं जो मेरे title है मैंने वही दिया यहां पर तो यह बोल रहा है sorry this blog address is not available यानि कि यह किसी और ने already ले लिया है तो मैं यहां पर कुछ try करता हूँ कुछ और add करने का मैंने एक i i देखिए मैंने एक extra i लगा दिया last में तो यह block address मुझे मिल चुगा है तो इस तरह से आप देखिए अगर आपके titles related नहीं मिला तो कुछ भी आप add कीजिए जैसर 2 लगाई है या फिर double कुछ भी लगा दीजिए जैसे भी आपको address मिल जाएगा अगर नहीं तो आप ऐसे भी कर सकते हो बेखिए मैं यहां पर बता रहा हूँ यह देखना अब मैंने एक i cut कर दिया तो यहां पर आप देखिए यह address available नहीं है तो आप यहां पर dash का भी use कर सकते हो इस तरह dash लगा सकते हो देखिए available है अब यहां पर in in से पहले dash और यहां पर best यहां पर dot तो देखिए जैसे ही मैंने चारो words में dash लगाया यह available नहीं है तो इस तरह से आप try कीजिए अगर आपकी case में available होता है तो आप easily blog address select choose कर सकते हो guys तो मैं यहां पर double icon रहने देता हूँ और उसके बाद यहां पर से आप कोई भी theme को select कर सकते हो आप बाद में भी theme को change कर सकते हो तो यहां पर से कोई भी theme select कर लिए तो मैं यहां पर से यह वाली theme को select कर लेता हूँ और उसके बाद यहां पर आप देखिए create blog पर क्लिक कर दीजिए बस आपका ब्लॉग बनकर रडी हो जाएगा, आप यहाँ पर देख सकते हो, आपका जो ब्लॉग है वो बनकर रडी हो गया है, यहाँ पर यह डॉमेन लेने को पूछ रहा है, तो यहाँ पर से नोट ठैंक्स कर दीजिए, और अब आप देख सकते हो, आपका जो ब्लॉग का में भी आ गया है और यहां पर आप देखिए उसके बाद .blogspot.com आ रहा है क्योंकि हम blogger को free में use कर रहे हैं तो हमें blogspot.com ही मिलेगा क्योंकि blogspot.com यह Google का product है तो यह अगर हम इसे free में use कर रहे हैं तो यह यह हमें अपना sub domain देगा हमें इसके साथ ही इसको use करना है यहां पर आप देखिए आपके website आपके blog का URL होगा उसके बाद .blogspot.com आएगा इससे आपको कोई फरक नहीं पड़ेगा और आप इस domain पर blogspot.com पर भी आप approval ले सकते हो आपका blog जो है वो search में आएगा बहुत सारी चीज़े मतलब सब कुछ आप इसके साथ कर सकते हो बस in future अगर आप चाहो अगर आप चाहो आपको लगता है कि मेरा जो blog है grow होने लग रहा है अब मुझे blogging समझ आने लगी है अब मुझे इससे earning ह हो सकती है अगर आपको इसा लग जाए या फिर अगर आप चाहो चलो दो तिन सो ही तो लगेंगे एक साल की लिए मुझे मिल रहा है अब एक साल में तो मैं पेमेंट हिले ही लूँगा मुझे मेरे पैसे वापस मिल जाएंगे तब आप एक डॉमेंट खरीद सकते हो दो या यहां पर से आप का हर वह चीज को मैनेज कर सकते हो मैं आगे आने वाले वीडियोज में इन सबके बारे में आपको बडए डीटल में बताने में बाला हूं गैज तो यहां देख सकते हो देर इस लो पोस alors as already 1700 करना है तो अब चेंच करना है यहां पर देखे एन्ड इन्यू वो ब्लॉग के pages आपको बनाने होंगे, एक अच्छे सी theme आपको select करना होगा और जो भी थोड़े पहुत widgets होते हैं वो आपको लगाना है वो सारी चीजे मैं आपको next वीडियो में बताऊँगा, इसमें मैं आपको just ब्लॉग बनाना बताने वाला था कि best कौन सा रहेगा, आपके लिए WordPress या blogger और आप free में कैसे start कर सकते हो, तो अब आपका blog बनके ready हो चुका है guys तो next आने वाली वीडियो में मैं आपको बताऊँगा, आपका ऐसा दिखने वाला blog आपको किस तरह से customize करना है किस तरह से आपको अपने blog को set up करना है, किस तरह से आप एक beautiful blog बना सकते हो, वो मैं आपको next वीडियो में बताऊँगा guys इस वीडियो में मुझे बस आपको इसका introduction देना था और बताना था कि आप free में blog कैसा start कर सकते हो तो मैंने आपको यहाँ पर free में blog कैसे बनाते हैं, वो मैंने बता दिया है, next video में मैं आपको step by step सब कुछ बताऊँगा guys तो अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो, तो वीडियो को like कीजिए, और अगर आप blogging सीखना चाहते हो, कुछ करना चाहते हो blogging में तो guys, चैनल को subscribe कर लीजिए, यहाँ पर मैं बहुत ही scratch से, यानि कि बहुत ही शुरुवाइट से सब कुछ बता रहा हूँ, तो make sure कि आप चैनल को subscribe कीजिए, यहाँ पर इसी तरह के interesting videos आते रहते हैं guys, blogging से related, तो चलिए मिलते हैं एक और अगल interesting video के साथ, तो आप next video का इंत